छत्तीसगढ़ी ओलंपिक खेलों का दो दिवसीय आयोजन durg के पदमनाभपुर मिनी स्टेडियम में किया गया, जिसमें पारंपरिक खेलों में बच्चों सहित बुजुर्गों ने हिस्सा लिया।
durg के पदमनाभपुर मिनी स्टेडियम में दो दिवसीय नगरीय स्तरीय छत्तीसगढ़ी ओलंपिक का आगाज किया गया। बता दें कि durg नगर निगम द्वारा छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023-24 का नगर स्तर पर दो दिवसीय आयोजन पदमनाभपुर के मिनी स्टेडियम में किया जा रहा है, जिसमें durg नगर निगम सीमा क्षेत्र के चार जोन से चुनकर आए टीम के खिलाड़ियों को अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका मिलेगा। इसी कड़ी में शुभारंभ के अवसर पर पहुँचे durg विधायक अरुण वोरा ने बच्चों के साथ खेलों का आनंद उठाया। इस मौके पर जनसंपर्क विभाग के राजू बख्शी ने बताया कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की पहल पर छत्तीसगढ़ के पारंपरिक खेलों को प्रोत्साहित करने, खेलों के प्रति जागरूकता फैलाने, खिलाड़ियों को मंच प्रदान करने और खेल भावना का विकास करने के उद्देश्य से शुरू किए गए छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023-24 का आगाज किया गया है, जिसके तहत इस खेल प्रतियोगिता में बच्चों से लेकर बुजुर्ग तक हिस्सा ले रहे हैं। प्रतियोगिता में दलीय एवं एकल श्रेणी में 16 तरह के पारंपरिक खेलों को शामिल किया गया है। वहीं इस बार के ओलंपिक में एकल श्रेणी में रस्सी कूद एवं कुश्ती को भी शामिल किया गया है।
ये सबसे पहले तो मैं माननीय मुख्यमंत्री जी को बधाई देना चाहूँगी, क्योंकि उन्होंने छत्तीसगढ़ ओलंपिक वर्ष जो 2023-24 का चालू किया, इसमें हर स्तर के हर स्कूल के बच्चे यहाँ पे भागीदारी किए हैं। नगर पालिका निगम के माध्यम से ये कार्यक्रम हो रहा है और यहाँ पे कई स्कूलों से बच्चे आए हैं। कोई कबड्डी में भाग लिया है, कोई खो-खो में है, कोई गिल्ली डंडा में है, कोई भौरे में है, कोई पिट्टुल में है। ऐसे जो हमारे पारंपरिक खेल हैं छत्तीसगढ़ के, उन पूरे पारंपरिक खेल, खेलों में भाग लिए। कोई गेड़ी, महिलाओं ने गेड़ी में भाग लिया, ऐसे बहुत सारी खेल कूदों में भाग लिया। मैं धन्यवाद देना चाहूँगी कि इस तरह की परंपरा को जो छत्तीसगढ़ में चालू किया गया, क्योंकि बच्चे जो हैं सिर्फ पढ़ाई के माध्यम से ही जाने जा रहे थे, परंतु बच्चों को अब समझ में आया कि ख-, पढ़ाई के साथ साथ हमें खेलकूद में भी भाग लेना है और इस, इस स्तर से हमको ऊंचा उठना है, क्योंकि पढ़ाई ही हमारा माध्यम नहीं है। स्कूलों के माध्यम से बच्चों को ये बताया जा रहा है कि आप खेलकूद के माध्यम से भी बहुत ऊंचे पायदान पे चढ़ सकते हैं। हम इसके लिए सबसे पहले तो हमारे छत्तीसगढ़ के जो मुख्यमंत्री हम लोग, अ, माननीय भूपेश बघेल जी को धन्यवाद देना चाहेंगे, क्योंकि 2 साल कोरोना काल के बाद जो ये कार्यक्रम चालू हुए, लोगों में एक उत्साह आया और उत्साह के साथ साथ जो संस्कृति को बचा के रखने की परंपरा चालू हुई है, क्योंकि हमारी सांस्कृतिक परंपरा जो छत्तीसगढ़ की थी लोग उसको भूलते जा रहे थे, चाहे व्यंजन की हो चाहे खेल कूद की हो। हमारे छत्तीसगढ़ का जो खेल कूद है फुगड़ी है, ऐसे बहुत सारे पारंपरिक खेल हैं, महिलाएं सब भूल चुकी थी। आज उसमें सब लोग भागीदारी लेकर आज ओलंपिक में उतरे हैं, मैदान में उतरे हैं और हम सब जितने भी यहाँ खेल कूद में बच्चे और महिलाएं भागीदारी हैं उन सबको बधाई देंगे और धन्यवाद देंगे। नगर निगम के जितने अधिकारी हैं, क-, कर्मचारी हैं जो यहाँ पे पूर्ण रूप से लगे हुए हैं सतत प्रयासों में, जितने भी इंजीनियर्स हैं सबको बधाई देते मैं धन्यवाद देना चाहूँगी। मैं रत्ना नारंगदेव, समाज सेविका, एल्डरमैन, नगर निगम durg.
बहरहाल durg सीमा क्षेत्र के चार जोन से चुनकर आए टीम के खिलाड़ी अपनी प्रतिभा का हुनर दिखाएँगे। ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.